नमस्ते मित्रों, सभी को जय श्री राम है। आज हम जानेंगे,
पौने छः हो गए।
आइए जाने दीपावली कब से शुरू हुई है और लक्ष्मी प्राप्ति के लिए क्या करें, जानिए। दीपावली हिंदू समाज में मनाया जाने वाला एक प्रमुख त्यौहार है। दीपावली को मनाने का उद्देश्य भारतीय संस्कृति के उस प्राचीन सत्य का आदर करना है, जिसकी महक से आज भी लाखों लोग अपने जीवन को सुवासित कर रहे हैं। दिवाली का उत्सव पर्वों का पुंज है। भारत के इस उत्सव को मनाने की परंपरा कब से चली, इस विषय में बहुत सारे अनुमान किए जाते हैं। बताया जाता है कि भगवान श्री राम इसी दिन चौदह वर्ष के लिए वनवास के बाद लौटकर अयोध्या जी वापस आए तो अयोध्या वासियों ने उत्साह में दीप जलाए गए थे, घर बाजार सजाए गए थे, गलियाँ साफ सुथरी की गई थी, मिठाइयाँ बांटी गई थी। तब से दिवाली मनाई जा रही है। यह भी बताया जाता है कि भगवान विष्णु के वामन रूप धारण करके राजा बलि से दान में तीन कदम भूमि मांग ली और विराट रूप लेकर तीनों लोकों के लिए तथा सुतल का राज्य बलि को प्रदान किया। सुतल का राज्य जब बलि को मिला और उत्सव हुआ, तब से दिवाली चली आ रही है। कहीं ये भी बताया जाता है कि सागर मंथन के समय क्षीर सागर में महालक्ष्मी उत्पन्न हुई तथा भगवान नारायण और लक्ष्मी जी का विवाह प्रसंग था, तब से यह दिवाली मनाई जा रही है। यह भी विष्णु पुराण में आता है कि श्री कृष्ण ने नरक चतुर्दशी के दिन आसुरी वृत्ति के नरकासुर का वध कर सोलह हजार कन्याओं को उसके कैद से छुड़वाया था और जनता को भोग वृत्ति, अनाचार एवं दुष्ट प्रवृत्ति से मुक्ति किया एवं दैवी विचार देकर सुखी किया, तब से दिवाली मनाई जा रही है। सिखों का कहना है कि गुरु गोविंद सिंह इस दिन से विजय यात्रा पर निकले थे, तब से सिखों ने इस उत्सव को अपना मानकर प्रेम से मनाना शुरू किया। जैनी बताते हैं कि महावीर ने अंदर का अंधेरा मिटाकर उजाला किया था, उसकी स्मृति में दिवाली के दिन बाहर दिए जलाए जाते हैं। महावीर ने अपने जीवन के तीर्थंकरत्व को पाया था, अतः उनके आत्म उजाले की स्मृति कराने वाला यह त्यौहार हमारे लिए विशेष आदरणीय है। इस प्रकार पौराणिक काल में जो भिन्न भिन्न प्रथाएँ थी, वे प्रथाएँ देवताओं के साथ जुड़ गई और दिवाली का उत्सव बन गया।
यह उत्सव कब से मनाया जा रहा है, इसका कोई ठोस दावा नहीं कर सकता, लेकिन है यह रंग बिरंगे उत्सव का गुच्छा। यह केवल सामाजिक, आर्थिक और नैतिक उत्सव ही नहीं, वरन आत्म प्रकाश की ओर जाने का संकेत करने वाला, आत्मोन्नति करने वाला उत्सव है। किसी अंग्रेज ने आज से नौ वर्ष पहले भारत की दिवाली देखकर अपनी यात्रा संस्मरणों में इसका बड़ा सुंदर वर्णन किया है, तो स्पष्ट है कि दिवाली उसके पहले भी होगी। संसार की अपनी जातियाँ अपने अपने उत्सव मनाती है। प्रत्येक समाज के अपने उत्सव होते हैं जो अन्य समाजों से भिन्न होते हैं, परंतु हिंदू पर्व और उत्सव में कुछ ऐसी विशेषता है जो किसी अन्य जाति के उत्सव में नहीं है। हम लोग वर्ष भर उत्सव मनाते रहते हैं। एक त्योहार मनाते ही अगला त्योहार सामने दिखाई देता है। इस प्रकार पूरा वर्ष आनंद में बीतता है। दीपावली टिप्स। दीपावली की रात कुबेर भगवान से लक्ष्मी जी की आराधना की थी, जिससे वे धनाढ्यपतियों के भी धनाढ्य कुबेर भंडारी के नाम से प्रसिद्ध हुए। ऐसा इस काल का महत्व है। दीपावली की रात्रि जप करने योग्य लक्ष्मी मंत्र। रात्रि को दिया जलाकर इस सरल मंत्र का यथाशक्ति जप करें। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं ऐं कमलवासिन्यै स्वाहा। घर के बाहर हल्दी और चावल के मिश्रण या केवल हल्दी से स्वस्तिक अथवा ओमकार बना दें। यह घर को बाधाओं से सुरक्षित रखने में मदद करता है। द्वार पर अशोक और नीम के पत्तों का तोरण बनवाकर बांध दें। इससे प्रसार होने की रोग प्रतिकारक क्षमता बढ़ेगी। लक्ष्मी प्राप्ति हेतु दिवाली के संध्या में तुलसी जी के निकट दिया जलाएं। इससे लक्ष्मी जी प्रसन्न करने में मदद मिलती है। लक्ष्मी प्राप्ति की साधना। दीपावली के दिन घर के मुख्य दरवाजे के दिए और बाईं ओर गेहूं का छोटा ढेरा लगाकर उसे पार उस पर दो दीपक जला दें। हो सके तो वे रात भर जलते रहें। इससे अपने घर में सुख संपत्ति की वृद्धि होगी।
लक्ष्मी प्राप्ति हेतु अपने गुरुदेव के श्री चित्र पर विशेष तिलक दीपावली के दिन लौंग और इलायची को जलाकर राख कर दे। उससे भगवान अथवा गुरुदेव के श्री चित्र को तिलक करें। ऐसा करने से लक्ष्मी प्राप्ति में मदद मिलती है और काम धंधों में बरकत आती है। आनंद व प्रसन्नता वर्धक नारियल खीर प्रयोग। दीपावली के रात्रि में थोड़ी खीर की कटोरी में डालकर और नारियल लेकर घुमाना और मन में लक्ष्मी नारायण जप करना। फिर खीर ऐसी जगह रखना चाहिए कि किसी के पैर ना पड़े और गाय कौवे आदि खा जाए। परिवार के तीनों तापों से रक्षा के लिए कपूर आरती करें। दीपावली के दिन चांदी की कटोरी में कपूर को जलाएँ तो परिवार की तीनों तापों से रक्षा होती है। नारियल अपने घर के मुख्य दरवाजे पर फोड़ देना और उसकी प्रसादी बांटना, इससे घर में आनंद, सुख, संपत्ति आती है। जय श्री राम।